स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। सो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का इस सेशन। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक कर दें। और दोस्तों, अगर आप हिन्दी साहित्य की डेली टेस्ट सीरीज में भाग लेना चाहते हैं तो वो सभी साथी ये सेल्फ study क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें। और दोस्तों क्या है, आप डेली टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं, है ना। और दोस्तों साथ ही आपके लिए मॉडल पेपर लॉन्च किया गया, एडेड जूनियर सुपर टेट के 20 मॉडल पेपर लॉन्च किए गए हैं। इन मॉडल पेपर को दोस्तों आप अगर परचेस करना चाहते हैं तो दोस्तों आप कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो को लाइक करें और शेयर कर दो अपने मित्रों तक। स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के इन प्रश्नों को। आज का आपका पहला प्रश्न है जो आपकी परीक्षाओं में आपसे पूछा जाएगा, तो जल्दी जल्दी से बताइए, फटाक से बताएं सभी साथी कि आदिकाल को आरंभिक काल किसने कहा है? आदिकाल को आरंभिक काल किसने कहा? गणपति चंद्रगुप्त ने, मिश्र बंधुओं ने, या फिर दोस्तों आचार्य विश्वनाथ ने? जल्दी से चयन करें, एक बार वीडियो को लाइक करें और अपने मित्रों तक शेयर कर दो। आरंभिक काल को गणपत दोस्तों आदिकाल को आरंभिक काल किसने कहा है, ये आपका क्वेश्चन है। जल्दी से आपको चयन करना है, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। और लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा है कि सर आदिकाल को आरंभिक काल जो नाम दिया है वो नाम दिया है किसने? किसने दिया है? मिश्र बंधुओं ने। यानी आपका जो बी नंबर है आंसर वो बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। बी नंबर आपका राइट आंसर है। अजमेर के शासक से संबंधित रचना कौन सी है? प्रश्न क्रमांक टू में सभी लोग लाइक करते चलेंगे। अजमेर के शासक से संबंधित जो रचना है वो कौन सी है? दो नंबर का आंसर आपको बताना है। पृथ्वीराज रासो, बीसलदेव रासो, खुमान रासो या फिर परमाल रासो। दो नंबर का आंसर बताना है। जिनको भी जूनियर सुपर टेट का मॉडल पेपर लेना है वो सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड कर लें और दोस्तों मॉडल पेपर ले सकते हैं। अजमेर के शासक से संबंधित जो रचना है वो कौन सी है ये आपको बताना है और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर बीसल देव रासो है, जिसके रचनाकार कौन है? नरपति नाल। कौन है? नरपति नाल। बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। परमाल रासो को अन्य किस नाम से जाना जाता है? परमाल रासो को अन्य किस नाम से जाना जाता है? प्रश्न क्रमांक तीन का आंसर बताना है। जल्दी से बताएंगे सभी साथी, आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? परमाल रासो को अन्य किस नाम से जाना जाता है, ये आपका क्वेश्चन है, आपको उत्तर बताना है प्रश्न क्रमांक तीन में। और सीधा सीधा आंसर है लाइक करें सभी साथी, सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड कर लें। आला खंड के नाम से जाना जाता है दोस्तों, परमाल रासो को आला खंड के नाम से जाना जाता है, जो आपका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, कबीर की वाणी को साधुक्कड़ी किसने कहा? ये क्वेश्चन कई लोग कंफ्यूज होके गलत करते हैं दोस्तों, तो अब आपको गलत नहीं करना है। अब आपको बताना है कि कबीर की वाणी को साधुक्कड़ी किसने कहा है। जल्दी से बताएं सभी साथी, क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर? कबीर की वाणी को साधुक्कड़ी किसने कहा है, ये आपका क्वेश्चन है और क्वेश्चन बड़ा अच्छा है दोस्तों, बताएं जल्दी। और आपका सीधा आंसर है कि सर साधुक्कड़ी कहा था रामचंद्र शुक्ल ने। ठीक है, श्याम सुंदर दास ने क्या कहा था, इसका क्वेश्चन आपको बताना है। क्या कहा था श्याम सुंदर दास ने, क्या कहा था बताइए। नानक देव के पदों को गुरु ग्रंथ साहिब के किस प्रकरण में संकलित किया गया है? आपको कमेंट में लिखना है, एक बार जल्दी से बताना है, वीडियो को एक बार लाइक कर देना है और सीधा आंसर क्या हो जाएगा। नानक देव के पदों को गुरु ग्रंथ साहिब के किस प्रकरण में संकलित किया गया है, आपका एक क्वेश्चन है। प्रश्न क्रमांक आपका पांच है। पांच नंबर में आपका सीधा आंसर जाएगा महिला प्रकरण में। किस प्रकरण में? महिला प्रकरण में, यानी कि आपका बी नंबर जो है, ये बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। संत काव्य में सबसे ज्यादा पढ़े लिखे संत कौन थे? संत काव्य में सबसे ज्यादा पढ़े लिखे संत कौन थे? ये प्रश्न क्रमांक छह का आंसर आपको बताना है। सबसे ज्यादा ये क्वेश्चन आपके पीजीटी में पूछा गया था दोस्तों। संत काव्य में सबसे ज्यादा पढ़े लिखे कौन थे? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और आपका सीधा आंसर जा रहा है प्रश्न क्रमांक छह में। वीडियो को लाइक कर दें सभी साथी, है ना, और हिंदी साहित्य के ऐप को भी डाउनलोड कर सकते, नीचे लिंक दी है आपके लिए ऐप में। जूनियर सुपर टेट के 20 मॉडल पेपर आपके लिए दोस्तों संभावित प्रश्नों के दोस्तों आपके बनाए हैं, तो जिनको भी लेना है एडमिशन 350 में ले सकते हैं, 350 में मात्र है। और एक डेली टेस्ट सीरीज, हिंदी साहित्य की डेली टेस्ट सीरीज लॉन्च की गई है दोस्तों, तीन सौ पैंसठ दिन डेली टेस्ट आपको मिलेगा। ये 499 में ये टेस्ट सीरीज है, ठीक है। तो यहां पर आपका सुंदर दास जो है, ये बी नंबर आपका बिल्कुल सही है, राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। सुजान कुमार किस सूफी प्रेमाख्यान काव्य का नायक है? किसका नायक है? सात का आंसर मधुमालती का, चित्रावली का, हंस जवाहर का या फिर इंद्रावती। सात नंबर का क्वेश्चन है, सात में आपको बताना है। सात का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सुजान कुमार किस सूफी प्रेमाख्यान काव्य का नायक है? इस सात का आंसर आपको बताना है।
और साथ में आपका सीधा सीधा आंसर क्या जाएगा? क्या जाएगा? राइट आंसर चला जाएगा आपका चित्रावली, यानी आपका जो बी नंबर है, बी नंबर, ये बी बिल्कुल सही है। सुजान कुमार किस सूफी प्रेमाख्यानक काव्य का नायक है? तो ये चित्रावली का है। अब आपको बताना है दोस्तों कि ये जो चित्रावली रचना है, ये रचना किसकी है? ये रचना किसकी है जल्दी से बताइए। सिखों के पांचवें गुरु कौन थे? सिखों के पांचवें गुरु कौन थे? गुरु नानक, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर या फिर गुरु हरगोविंद। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, लाइक करते हुए आगे बढ़ना है दोस्तों, एक बार शेयर कर दो अपने मित्रों तक। सिखों के पांचवें गुरु आपको चयन करना है, बताइए। और आपका सीधा आंसर जा रहा है कि सर सिखों के जो पांचवें गुरु थे वो गुरु अर्जुन देव थे। कौन थे? गुरु अर्जुन देव, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, ईश्वरदास कृत सत्यवती कथा का नायक कौन है? ईश्वरदास कृत सत्यवती कथा का नायक कौन है, ये आपको बताना है। ऋतुपर्ण, मदन सेन, रतन सेन या फिर सुजान। ईश्वरदास कृत सत्यवती कथा का नायक कौन है, ये प्रश्न क्रमांक नौ में अच्छा क्वेश्चन है और आपका सीधा आंसर जाएगा कि सर ईश्वरदास जो ऋतुपर्ण है वो आपका उत्तर हो जाएगा एक नंबर। सत्यवती कथा, सत्यवती कथा के रचनाकार कौन है? ईश्वरदास। अब आपसे क्वेश्चन पूछते हैं दोस्तों कि हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार, हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार हिंदी की प्रथम रचना कौन सी है? जल्दी बताइए फटाक से, फटाक से आपको बताना है। और भूषण को कवि भूषण की उपाधि किसने दी थी? प्रश्न क्रमांक दस, शिवाजी ने, छत्रसाल ने, सोलंकी राजा रुद्रशाह ने या फिर इनमें से कोई नहीं? प्रश्न क्रमांक दस में बताना। आशा जोशी जी, गायत्री जी, भूषण को कवि भूषण की उपाधि किसने दी थी? ये आपका क्वेश्चन है दस नंबर का। वीडियो को लाइक करके आपको शेयर करना है और आपका सीधा आंसर जाएगा कि सर भूषण को कवि भूषण की जो उपाधि दी थी वो किसने दी थी? वो दी थी सोलंकी राजा रुद्रशाह ने, है ना। आपको पता है, बहुत सारे लोगों ने बता दिया सत्यवती। हजारी प्रसाद द्विवेदी का पूछा था मैंने कि हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी की प्रथम रचना किसे माना है? हिंदी की प्रथम रचना सूफी काव्यधारा की नहीं पूछी थी हमने, हिंदी की पूछी थी। आप लोगों ने लगातार लगातार सत्यवती कथा बता दिया सबने। मैंने सूफी काव्यधारा की प्रथम रचना नहीं पूछी थी आपसे, है ना। तो यहां पर सोलंकी राजा रुद्रशाह आपका सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। आचार्य शुक्ल के अनुसार रीति काल का प्रवर्तक कौन है? रीति काल का प्रवर्तक कौन है बताइए।
आचार्य शुक्ल के अनुसार रीति काल का प्रवर्तक कौन है? ये प्रश्न क्रमांक 11 है। वीडियो को लाइक करना है, एक बार जल्दी से शेयर करो जितने भी हमारे जूनियर टेट वाले साथी हैं, सभी साथी, ठीक है। और यहां पर आपका शुक्ल के अनुसार रीति काल के प्रवर्तक बताना है, और रीति काल के जो प्रवर्तक हैं वो कौन है? रीति काल के प्रवर्तक हैं दोस्तों चिंतामणि, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही है, B right answer, very good. Bundi Naresh Bhav Singh के दरबारी कवि कौन थे? बूंदी नरेश भाव सिंह के दरबारी कवि कौन थे? प्रश्न क्रमांक 12 में 12 का राइट आंसर क्या है? बूंदी नरेश भाव सिंह के दरबारी कवि कौन थे? दरबारी कवि कौन थे? प्रश्न क्रमांक आपका 12 है और 12 में सीधा आंसर जा रहा है मतीराम। मतीराम यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। मतीराम बूंदी नरेश भाव सिंह के दरबारी कवि थे, बी नंबर राइट आंसर। मुझ में देव जीवन का विकास, मुझ में देव जीवन का विकास, ये किसकी आत्मकथा है? ये किसकी आत्मकथा है? मुझ में देव जीवन का विकास, ये आत्मकथा किसकी है? प्रश्न क्रमांक 13 में बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, है ना। और दोस्तों आपको self study classes app download करना है प्ले स्टोर में सर्च करके, और आपके लिए हिन्दी साहित्य का एक ऐप लॉन्च किया गया है पार्टिकुलरली हिन्दी साहित्य के लिए केवल, है ना। और 13 में आपका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों, क्या हो जाएगा? सत्यानंद किसकी है? सत्यानंद अग्निहोत्री की है कि स्वामी दयानंद की? मुझ में देव जीवन का विकास, तो आपका राइट आंसर है सर सत्यानंद, सत्य के जीवन का विकास देव मुझ में, बी नंबर सत्यानंद अग्निहोत्री आपका राइट आंसर हो जाएगा, बी नंबर सही हो जाएगा। चरम व्यक्तिवाद ही प्रयोगवाद का केंद्र बिंदु है, ये कथन किसका है? चरम व्यक्तिवाद ही प्रयोगवाद का केंद्र बिंदु है, ये कथन किसका है? प्रश्न क्रमांक बताइए 14 का आंसर, प्रयोगवाद का केंद्र बिंदु कथन बताना है 14 का, जल्दी से बताएंगे। इसका पीडीएफ नहीं मिलेगा, पीडीएफ नोट्स आपको चाहिए तो आप कोर्स ले सकते हैं दोस्तों, निचोड़ कोर्स, हिन्दी साहित्य के पीडीएफ कोर्स का निचोड़ कोर्स ले सकते हैं 999 का, है ना। ये चरम व्यक्तिवादी प्रयोगवाद का केंद्र बिंदु है, ये 14 का आंसर आपका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा आपका, ये कथन है नामवर सिंह का। किसका है? नामवर सिंह का। तरणवीर जी बी नंबर आपका बिल्कुल राइट आंसर। निराला की साहित्य साधना के लेखक कौन है? निराला की साहित्य साधना के लेखक कौन है? आपको चयन करना है और फटाफटा से आपको बताना है उत्तर आपका क्या हो जाएगा। निराला की साहित्य साधना, ये क्वेश्चन तो कई बार आया है दोस्तों। निराला की साहित्य साधना इसके रचनाकार कौन है? प्रश्न क्रमांक पंद्रह का आंसर, और पंद्रह में आपका सीधा आंसर जा रहा है राम विलास शर्मा, यानी ये नंबर आपका बिल्कुल सही है। ये नंबर रामविलास शर्मा आपका राइट आंसर है। निराला की साहित्य साधना के लेखक रामविलास शर्मा है, पंद्रह का आंसर। मनीषी की लोक यात्रा जीवनी किसके जीवन पर आधारित है? मनीषी की लोक यात्रा जीवनी किसके जीवन पर आधारित है? प्रश्न क्रमांक सोलह में अमृत राय, प्रेमचंद, कविनाथ गोपीराज, शोभाकांत, यानी कि सोलह नंबर का प्रश्न आपको बताना है, लाइक करना है और अपने मित्रों तक शेयर भी करना है दोस्तों। मनीषी की लोक यात्रा ये जीवनी किसके जीवन पर आधारित है? क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है। सोलह में आपको बताना है दोस्तों, मनीषी की लोक यात्रा जीवनी किसके जीवन पर आधारित है? बताएं किसके जीवन पर आधारित है, प्रश्न क्रमांक सोलह में। और आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर एक Kavinath Gopiraj, C number, very good. आज तो बिल्कुल सही सही बता रहे हैं आप लोग, आज तो कुछ खाकर आए हैं। शोभाकांत द्वारा रचित जीवनी बाबूजी किसके जीवन पर आधारित है? बाबूजी ये किसके जीवन पर आधारित है बताइए, है ना। ये जीवनी है बाबूजी, और बाबूजी ये शोभाकांत द्वारा रचित है, ये किसके जीवन पर आधारित है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, आपको बताना है, लाइक करना है। माखनलाल चतुर्वेदी के, नागार्जुन के, प्रेमचंद के या फिर उषा प्रियंवदा के। सत्रह का आंसर सत्रह में आपको चयन करना है। शोभाकांत द्वारा रचित बाबूजी ये किसके जीवन पर आधारित है? और आपका सीधा आंसर क्या जाएगा सत्रह में आंसर जाएगा कि सर ये है नागार्जुन। नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था आपको बताना है। ये बाबूजी नागार्जुन के जीवन पर आधारित है दोस्तों, ठीक है। नागार्जुन का वास्तविक नाम आपको बताना है, जल्दी से बताएंगे। जैनेन्द्र कुमार द्वारा रचित कहानी नहीं है, कौन सी कहानी नहीं है? फांसी, नीलम देश की राजकन्या, पाजेब या फिर अमर बल्लरी। जैनेन्द्र की कहानी कौन सी नहीं है? ऐसे जितने भी हमारे साथी हैं जिनको दोस्तों वीडियो को लाइक करना है वो लाइक करें, और जिनको भी जूनियर सुपर टेट सौ नंबर हिंदी का मॉडल पेपर लेना है वो आज ही सेल्फ study क्लासेस में जाए और मॉडल पेपर लगा करके बीस मॉडल पेपर आपके लिए दोस्तों मात्र तीन सौ पचास में। यहां पर जैनेन्द्र कुमार द्वारा रचित कहानी नहीं है तो कौन सी नहीं है? अठारह का आंसर और आपका सीधा फांसी तो है, नीलम देश की राजकन्या है, पाजेब है, लेकिन अमर बल्लरी नहीं है, और आपका उत्तर सीधा चला गया डी नंबर की ओर। D number right, very good. नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेखक का नाम क्या है? बहुत अच्छा, लेखक नहीं है ऐसा आया है दोस्तों। नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेखक नहीं है तो कौन नहीं है बताइए? राजेंद्र यादव, गंगा प्रसाद विमल, मोहन राकेश या फिर कमलेश्वर। नई कहानी आंदोलन से संबंधित कौन नहीं है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया है। लाइक करके शेयर जरूर करना है दोस्तों अपने मित्रों तक और आगे बढ़ते जाना है, है ना। यहां पर आपका सही आंसर जा रहा है कि सर नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेखकों में अगर नहीं की बात आ रही है तो नहीं में आपका सही आंसर चला गया। कहां पर, कहां पर चला गया? नहीं है पूछा है प्रश्न क्रमांक 19 में, है ना। क्वेश्चन गलत हो गया है ना, क्वेश्चन गलत हो गया है दोस्तों। यहां पर आपको चलाने वाले लेखक पूछना था, है ना, तो कौन है ऐसा पूछना था, है ना। तो यहां पर आपका गंगा प्रसाद विमल है में सही हो जाएगा, ठीक है, गंगा प्रसाद विमल, यानी कि ठीक है। तो यहां पर नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेखक हैं, एक क्वेश्चन है करो, है ना। ये दोस्तों प्रवर्तक माने जाते कौन? गंगा प्रसाद विमल माने जाते हैं, प्रवर्तक पूछा गया है। बी नंबर आपका सही है, इसको याद करो, ठीक है। बी नंबर आपका राइट आंसर हो जाए गंगा प्रसाद विमल, वेरी गुड। उसने कहा था कहानी के रचनाकार कौन है? क्वेश्चन में नहीं है और है में थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है। आपको उसने कहा था कहानी के रचनाकार कौन है, 20 का आंसर, हाँ हाँ बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया दोस्तों, सही है, क्वेश्चन सही है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। नई कहानी आंदोलन चलाने वाले, है ना, आ कहानी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। थोड़ा सा कंफ्यूजन यहां पर, नई कहानी आंदोलन प्रश्न भी सही है और उत्तर भी गंगा प्रसाद विमल ही है। देखो कंफ्यूजन ऐसा होता है दोस्तों, है ना। यहां पर राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र यादव नई कहानी से संबंधित हैं, मोहन राकेश भी हैं, कमलेश्वर भी हैं, लेकिन ये जो है गंगा प्रसाद विमल, ये आ कहानी के हैं। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, क्वेश्चन बिल्कुल सही है, सही लगा दो, टिक कर दो, है ना, वेरी गुड। ये आपका बी नंबर ही सही है, ये नई कहानी आंदोलन चलाने वाले लेखकों में नहीं है, बी नंबर सही है, वेरी गुड। उसने कहा था कहानी के रचनाकार कौन है? प्रश्न क्रमांक 20 का आंसर, 20 का आंसर बताइए। चंद्रधर शर्मा गुलेरी, प्रेमचंद, निर्मल वर्मा या फिर शरद जोशी। 20 में सभी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा। 20 में आ कहानी आंदोलन पूछा गया था दोस्तों आपके पीजीटी एग्जाम में, है ना। उसने कहा था कहानी के रचनाकार कौन है? उसने कहा था कहानी के रचनाकार कौन है, ये आपसे पूछा गया। और आपको पता है कि सर ये 1915 की रचना है, 1915 की कहानी है, फ्लैशबैक शैली में लिखी गई है और ये जो कहानी है ये गुलेरी जी की है। ये नंबर आपका सही है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने जो तीन कहानियां लिखी दोस्तों, वो तीन कहानियां कौन-कौन सी थी, सन सहित आपको बताना है। भारतेंदु ने यात्रा वृत्त संबंधी कौन सी रचना लिखी, कौन सी रचना लिखी?
बताइए। भारतेंदु ने यात्रा वृत्त संबंधी कौन सी रचना लिखी है? गया यात्रा, इलाहाबाद की यात्रा, गंगा पार की यात्रा या फिर सरयू पार की यात्रा? प्रश्न क्रमांक 21 में 21 में आपको बताना है कि भारतेंदु ने यात्रा वृत्त संबंधी कौन सी रचना लिखी है। ये 21 का आंसर आपको चयन करना है और 21 में आपका सीधा आंसर जाएगा। कौन सी लिखी है? यात्रा वृत्त संबंधी कौन सी रचना लिखी है भारतेंदु ने? तो वो लिखी है कौन सी? सरयू पार की यात्रा, है ना। डी नंबर आपका बिल्कुल सही, वेरी गुड। रेखाएं बोल उठी, रेखा चित्र के रचनाकार कौन है? रेखाएं बोल उठी, बताएं ये रेखा चित्र किसका है, इसके रचनाकार आपको बताना है। एक बार जल्दी से लाइक कर दो वीडियो को, शेयर कर दो अपने मित्रों तक। और रेखाएं बोल उठी इसके रचनाकार कौन है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। देवेंद्र सत्यार्थी, उपेंद्र नाथ अश्क, धर्मवीर भारती या फिर उषा प्रियंवदा। वाइस का आंसर सीधा सीधा आपका चला गया कि सर रेखाएं सत्य बोल उठी, सत्य बोल उठी तो देवेंद्र सत्यार्थी, ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ये नंबर राइट आंसर। चक्कर क्लब के रचनाकार कौन है? चक्कर क्लब के बताइए, अमृतलाल नागर, यशपाल, श्रीलाल शुक्ल या फिर शरद जोशी। चक्कर क्लब के रचनाकार कौन है आपको बताना है। उत्तर आपका क्या हो जाएगा? चक्कर क्लब के रचनाकार कौन माने जाते हैं? प्रश्न क्रमांक 23 का आंसर, 23 में चक्कर क्लब, और चक्कर क्लब बोले चक्कर है काय का? यस, है ना, तो यस से क्या बनेगा? यशपाल, है ना, यशपाल, यानी आपका उत्तर बी नंबर जो है ये बी नंबर आपका सही है, यशपाल आपका बिल्कुल सही है। चक्कर क्लब के रचनाकार हैं Yashpal, B number, very good answer. भौ निबंध के लेखक कौन है? भौ निबंध इसके लेखक कौन माने जाते हैं? पंडित विद्यानिवास मिश्र, सरदार पूर्ण सिंह, हरिशंकर परसाई, प्रताप नारायण मिश्र। तो भौ निबंध आपको बताना है, भौ निबंध के लेखक कौन है? ये ट्वेंटी फोरवा क्वेश्चन है और ट्वेंटी फोर में भौ निबंध के जो लेखक हैं वो लेखक हैं प्रताप नारायण मिश्र, यानी आपका उत्तर डी नंबर जो है बिल्कुल सही है, है ना। भौं, भौं अगर कर दे, कुत्ता क्या करता है? भौं करता है, और भौं कर दे तो भौं का प्रताप होता है, आप दौड़ लगा देते हो, है ना। तो भौं का क्या होता है? प्रताप, तो प्रताप से को क्या हो जाएगा? प्रताप नारायण मिश्र, है ना। यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है, ये आपको बताना है ये किसने कहा था कि यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है, ये आपको चयन करना है कि किसने कहा था। रामचंद्र शुक्ल ने, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने, श्याम सुंदर दास ने या फिर वनमाली ने। यदि गद्य कवियों की कसौटी है तो निबंध गद्य की कसौटी है। प्रश्न क्रमांक 25 में आपको चयन करना है और 25 में आपका सही उत्तर जाएगा रामचंद्र शुक्ल, यानी कि एक नंबर जो है वो बिल्कुल सही है। रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर है। जीवैषणा का सही संधि विच्छेद कीजिए। जीवेषणा का सही संधि विच्छेद आपको करना है दोस्तों, क्या हो जाएगा बताइए? सही संधि विच्छेद करिए। 26 का आंसर 26 में आपको बताना है और दोस्तों जल्दी से संधि विच्छेद करना है, लाइक करना है और 26 में आपका सीधा आंसर जा रहा है। क्या हो जाएगा 26 का आंसर? अनिल कुमार जी, है ना? अधिकांशतः इसका आंसर दोस्तों जीव धन एसणा, यानी कि आपका जो दोस्तों क्या है बी नंबर है, ये बी नंबर आपका सही है, ठीक है, बी नंबर वेरी गुड। मनोयोग का सही संधि विच्छेद क्या है? 27। जिन भी साथियों को जूनियर सुपर टेट का मॉडल पेपर खरीदना है, मॉडल पेपर लगाना है, है ना, 20 मॉडल पेपर आप लगा सकते हैं। मनोयोग का सही संधि विच्छेद आपको चयन करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड कर लेना है। 27 में आपको उत्तर बताना है और 27 में आपका उत्तर हो जाएगा मनः धन योग, यानी बी नंबर आपका सही है। मनः धन योग आपका राइट आंसर हो जाएगा। मनोयोग का सही संधि विच्छेद हो जाएगा विकल्प नंबर बी, मनः धन योग, ठीक है। मंद का विलोम शब्द है, मंद का विलोम शब्द क्या है? सुस्त, द्रुत, शीघ्र या फिर त्वरित। मंद का विलोम शब्द क्या है? ये 28 का क्वेश्चन आपको बताना है और 28 में आपका राइट आंसर हो जाएगा मंद का विलोम शब्द, और मंद का विलोम शब्द हो जाएगा द्रुत। द्रुत यानी बी नंबर आपका सही है, द्रुत नंबर बी आपका सही हो जाएगा। वेरी गुड। उद्धत का विलोम शब्द क्या है? उद्धत यानी कि 29 का क्वेश्चन आपको बताना है। उद्धत का विलोम आपको चयन करना है। सौख्य है, सौम्य है, उत्तम है या फिर कोमल है, यानी कि प्रश्न क्रमांक आपका 29 है। उद्धत का विलोम आपको बताना है और उद्धत का विलोम है दोस्तों क्या? सौम्य। सौम्य है यानी कि आपका जो बी नंबर है, बी नंबर, तो ये बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, बी नंबर सही हो जाएगा। पंत की कौन सी रचना अरविंद दर्शन से प्रभावित है? पंत की कौन सी रचना अरविंद दर्शन से प्रभावित है? जल्दी जल्दी से एक बार लाइक करना है सभी साथियों को, अपने मित्रों तक शेयर करते रहें दोस्तों। पंत की कौन सी रचना अरविंद दर्शन से प्रभावित है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। पंत जी का जन्म हुआ था 1900 में दोस्तों। कब हुआ था? 1900 ईस्वी में, है ना। कहां पर हुआ था पंत जी का जन्म?
सुमित्रा नंदन पंत जी का, बताइए जल्दी से। और ये आपका स्वर्ण किरण एक नंबर आपका सही हो जाएगा, इनका अरविंद दर्शन से प्रभावित रचना है, एक नंबर राइट आंसर है ना। सेल्फ study क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लो, है ना। और दोस्तों मॉडल पेपर अगर आपको लगाना है सौ नंबर हिंदी के लिए तो आप जल्दी से सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड करके कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। हिंदी में मासलवाद के प्रवर्तक कौन है? थर्टी वन, हिंदी में मासलवाद के प्रवर्तक कौन है? हरिवंश राय बच्चन, रामेश्वर शुक्ल अंचल, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर इनमें से कोई नहीं। मासलवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? थर्टी वन का क्वेश्चन बताना है और आपका सीधा आंसर जा रहा है रामेश्वर शुक्ल अंचल। बी नंबर आपका राइट आंसर, वेरी गुड। मासलवाद के प्रवर्तक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल, है ना। हालावाद के प्रवर्तक हरिवंश राय बच्चन माने जाते हैं। उसके बाद केदारनाथ अग्रवाल को किस काव्य ग्रंथ के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। केदारनाथ अग्रवाल, जिन्हें कि कैन का कवि कहा जाता है, केदारनाथ अग्रवाल, है ना, प्रगतिवाद के दोस्तों सशक्त हस्ताक्षर माने जाते हैं। और आपको बताना है कि इनका वो कौन सा काव्य ग्रंथ है जिसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला, और वो मिला है दोस्तों किसके लिए? अपूर्वा के लिए, यानी आपका बी नंबर जो है वो बिल्कुल सही है। अपूर्वा के लिए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? बाबा नागार्जुन, बाबा दीन, वासुदेव सिंह या फिर वैद्यनाथ मिश्र। नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था? आपको चयन करना है। प्रश्न क्रमांक आपका थर्टी थ्री है और थर्टी थ्री में नागार्जुन का वास्तविक नाम क्या था, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया। बड़ा ही अच्छा प्रश्न है और आपका सीधा आंसर जाएगा दोस्तों कहां पर? डी नंबर की तरफ जाएगा, वैद्यनाथ मिश्र। डी नंबर आपका सही हो जाएगा। नागार्जुन का वास्तविक नाम है वैद्यनाथ मिश्र, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। लाइक कर दो जल्दी, एक बार शेयर कर दो। बालकृष्ण शर्मा नवीन का सर्वप्रथम प्रकाशित काव्य संग्रह कौन सा? बालकृष्ण शर्मा नवीन। लाइक करके आपको शेयर करना है और शेयर करना है दोस्तों जल्दी से सभी मित्रों के लिए, है ना। और नीचे लिंक दी है तो सभी साथी आ जाएं। और दोस्तों लिंक से आप दोस्तों क्या कर सकते हो, ऐप डाउनलोड कर सकते हो। बालकृष्ण शर्मा नवीन का प्रकाशित काव्य संग्रह कौन सा है? प्रथम कुमकुम। कौन सा है? कुमकुम है। कुमकुम यानी कि आपका जो सी नंबर है, सी नंबर है कुमकुम बिल्कुल सही है, ठीक है, ये सी नंबर आपका सही हो जाएगा। जंगल के जीव संस्मरण के लेखक कौन है? थर्टी फाइव का आंसर, जंगल के जीव संस्मरण के लेखक कौन है? थर्टी फाइव में आपको राइट आंसर बताना है। शिवदान सिंह चौहान, रांगे राघव, श्रीराम शर्मा, राम नारायण उपाध्याय, यानी कि थर्टी फाइव का आंसर बताना है, जल्दी से बताओ।
जंगल के जीव संस्मरण के लेखक कौन माने जाते हैं? 35 में आपको चयन करना है और 35 में आपका सही आंसर हो जाएगा श्री राम शर्मा, यानी सी नंबर आपका सही है। ठीक है, जंगल के जीव संस्मरण के लेखक कौन है? श्री राम शर्मा, सी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर, वेरी गुड। ठेले पर हिमालय, ठेले पर हिमालय ये संस्मरण किसका है दोस्तों? ठेले पर हिमालय, श्री राम शर्मा, महादेवी वर्मा, धर्मवीर भारती या फिर रविंद्र कालिया। ठेले पर हिमालय ये तो कई बार पूछा गया दोस्तों, ठेले पर हिमालय संस्मरण ये किसका माना जाता है? ये आपका छत्तीसवां प्रश्न है। लाइक करके शेयर कर दो जल्दी से एक बार सभी मित्रों को, है ना। और जिन भी साथियों को दोस्तों सेल्फ study क्लासेस ऐप में एडमिशन लेना है वो ले सकते हैं। ठेले पर हिमालय के रचनाकार कौन है, ये क्वेश्चन है आपका, और आपका सीधा आंसर जा रहा है थर्टी सिक्स का। क्या जा रहा है? धर्मवीर भारती। बोले ठेले पर हिमालय धर्म करता है, धर्म करता है तो सी नंबर आपका सही है, है ना। त्रिछ, त्रिछ कहानी के रचनाकार कौन है? त्रिछ कहानी के रचनाकार कौन है? त्रिछ कहानी के आपको बताना है, जल्दी से बताइए। और जो भी साथी हमारे जूनियर सुपर टेट वाले हैं, है ना, और हिंदी साहित्य वाले हैं, वो self study classes app download कर सकते हैं। और दोस्तों नीचे हिंदी साहित्य ऐप की लिंक दी है, उसको भी कर सकते हैं। अब आपको बताना है कि त्रिछ, त्रिछ कहानी के रचनाकार कौन है। थर्टी सेवन में आपको चयन करना है। क्वेश्चन बड़ा अच्छा है और सभी लोगों ने लगभग बता दिया है कि सर त्रिछ कहानी आप पूछ रहे हो, है ना, तो आपका उत्तर है उदय प्रकाश। त्रिछ कहानी के रचनाकार कौन है? उदय प्रकाश। सी नंबर आपका बिल्कुल राइट आंसर। पीली छतरी वाली लड़की के रचनाकार कौन है? थर्टी एट का आंसर, अच्छा क्वेश्चन है। पीली छतरी वाली लड़की ये किसकी रचना है? आपको चयन करना है। लाइक करते हुए अपने मित्रों तक शेयर करते रहें दोस्तों, और बने रहें इसी प्रकार से। आपकी रोज नौ बजे ये क्लास होती है, है ना। पीली छतरी वाली लड़की के रचनाकार आपको बताना है और आपका थर्टी एट में आंसर जा रहा है कि सर इसके रचनाकार हैं उदय प्रकाश, यानी ये नंबर आपका बिल्कुल सही है, उदय प्रकाश आपका राइट आंसर है। त्रिच कहानी किसकी है? उदय प्रकाश की। पीली छतरी वाली लड़की, पीली छतरी वाली लड़की का क्या हुआ? बोले सर उदय हुआ, उदय तो उदय प्रकाश की रचना है, वेरी गुड। महुए का पेड़, ये किसकी रचना? महुए का पेड़ अपन ने पढ़ा था, महुए का पेड़, कृष्णा सोबती, उदय प्रकाश, निर्मल वर्मा या फिर मारकंडे। तो अपन ने देखा था कि सर महुए को, महुए के पेड़ को मारकंडे, महुए के पेड़ को क्या? मारकंडे, है ना, आपको बताना है।
महुए के पेड़ को मारकंडे, है ना। तो यहां पर आपको याद रख लेना है दोस्तों, ये आपका हो जाएगा महुए के पेड़ को मारकंडे, तो मारकंडे यानी डी नंबर, डी नंबर आपका बिल्कुल सही आंसर, वेरी गुड। महुए का पेड़ के रचनाकार मारकंडे। साखी किस कवि की रचना है? चालीस, साखी किस कवि की रचना है? चालीस में आपको बताना है, लाइक करना है, अपने मित्रों तक शेयर करना है। साखी आपसे पूछा गया है। और जूनियर सुपर टेट के लिए जिनको भी मॉडल पेपर की जरूरत है, जो जिनको भी लगता है कि हमें प्रैक्टिस करना चाहिए, तो दोस्तों बीस मॉडल पेपर लॉन्च किए गए हैं मात्र तीन सौ पचास में, ठीक है। तो साखी किस कवि की रचना है, और आपको पता हो गया कि सर साखी पूछा है तो आप विजय देव नारायण शाही लगा दो, ये नंबर लगा दो, ये विजय देव नारायण शाही की रचना है साखी, एक नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और काठ की घंटियां के रचनाकार कौन है? काठ की घंटियां के रचनाकार कौन है? काठ की घंटियों का हमें क्या करना है? काठ की घंटियों का क्या करना है? सर्वे करना है कि दिन में करना है, उदय करना है या अरुण, क्या करना है काठ की घंटियों का? अनिल कुमार जी, ज्योति रानी जी, रेखा जी, काठ की घंटियों का हमें सर्वे करना है, सर्वे। तो सर्वे से क्या बनेगा? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना पर है। आपको बताना है कि मैं वक्त के हूं सामने के रचनाकार कौन है? रघुवीर सहाय, गिरजा कुमार माथुर, मुक्तिबोध या फिर भारत भूषण अग्रवाल। मैं वक्त के हूं सामने, मैं वक्त के हूं सामने, इसके रचनाकार कौन है? आपको चयन करना है और सीधा आंसर आपका क्या जा रहा है यहां पर, बताइए जल्दी से। मैं वक्त के हूं सामने, ये पढ़ा था अपन ने कि सर वक्त के सामने क्यों खड़े हो? गिरजा, गिरजा, तो गिरजा कुमार माथुर, यानी आपका बी नंबर यहां पर बिल्कुल सही हो जाएगा। B number right answer, very good, है ना। हित तरंगिणी के रचनाकार कौन है दोस्तों? हित तरंगिणी, प्रश्न क्रमांक तैतालीस, और हित तरंगिणी के रचनाकार आपको बताना है। शेयर कर दो जल्दी से एक बार सभी साथी। और दोस्तों हित तरंगिणी के रचनाकार कौन है, इसका आंसर आपको चयन करना है। चार विकल्प हैं, तैंतालीस का आंसर आपको बताना है और तैंतालीस में आपका राइट आंसर जा रहा है कि सर हित तरंगिणी के जो रचनाकार हैं वो रचनाकार हैं कृपाराम। कौन है? कृपाराम, यानी आपका जो सी नंबर है वो बिल्कुल सही है। कृपाराम आपका राइट आंसर हो जाएगा, वेरी गुड आंसर। इश्कनामा के रचनाकार कौन है? इश्कनामा चवालीस, अच्छा क्वेश्चन है। इश्कनामा के रचनाकार आपसे पूछा गया है, आपको बताना है। और दोस्तों आपको self study classes app download कर लेना है सभी साथियों को, ठीक है। इश्कनामा के रचनाकार कौन है, इसका आंसर आपको चयन करना। प्रश्न क्रमांक चवालीस में, चवालीस का आंसर बताइए सभी साथी।
और आपका सीधा सीधा आंसर जा रहा है कि सर इश्क में, इश्क में नाम पड़ गया क्या? बोधा। तो बोधा से क्या बनेगा? बोधा, यानी कि आपका ए नंबर बिल्कुल सही है। इसके नामा के रचनाकार कौन है? बोधा, ठीक है, ए नंबर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं? बिहारी सतसई जो कि दोस्तों मुक्तक काव्य है, क्या है ये? मुक्तक काव्य, रचनाकार बिहारी हैं, ठीक है, इसका काव्य रूप मुक्तक काव्य है। आपको बताना है कि बिहारी सतसई में दोहों की संख्या कितनी है, जल्दी बताइए। प्रश्न क्रमांक 45 का आंसर आपको चयन करना है और 45 में आपका सीधा आंसर चला जाया है 713, 713, वेरी गुड, 713 दोहे हैं दोस्तों। डी नंबर राइट आंसर। अंतरजातीय विवाह की समस्या को उद्घाटित करने, करने वाला उपन्यास कौन सा है? अंतरजातीय विवाह की समस्या को उद्घाटित करने वाला दोस्तों उपन्यास कौन सा है? कौन सा है? निर्मला, सेवा सदन, मां या फिर भिखारणी। अंतरजातीय विवाह की समस्या को उद्घाटित करने वाला उपन्यास कौन सा है? <clears throat> ये 46 नंबर का प्रश्न है और 46 नंबर में आपका सीधा आंसर जा रहा है डी नंबर, यानी कि भिखारणी। ठीक है, भिखारणी आपका बिल्कुल सही आंसर है, ये आपका डी नंबर बिल्कुल सही है, वेरी गुड, है ना। अंतरजातीय विवाह की समस्या को उद्घाटित करने वाला दोस्तों उपन्यास है। और ये भिखारणी किसका है? एक दोस्तों मां और भिखारणी, ये दो बताना है आपको किसके उपन्यास है, फटाक से बताइए। अमृतलाल नागर का जीवनी परक उपन्यास कौन सा है? सैतालीसवां प्रश्न है। अमृतलाल नागर का जीवनी परक उपन्यास कौन सा माना जाता है? प्रश्न क्रमांक सैंतालीस में आपको चयन करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है। अमृतलाल नागर का जीवनी परक उपन्यास आपको बताना है, जल्दी से बताइए सैंतालीस में। और जितने भी हमारे साथी हैं सभी साथी दोस्तों ऐप को डाउनलोड कर लें। जूनियर सुपर टेट का दोस्तों आपके लिए क्या किया गया, जूनियर सुपर टेट का आपके लिए मॉडल पेपर लॉन्च किया गया। hindi sahitya की डेली टेस्ट सीरीज भी चल रही है, है ना। तो अमृतलाल नागर की जीवनी परक उपन्यास कौन सा है? सैंतालीस में आपका चयन और बिल्कुल सही आंसर आया है कि सर खंजन नयन लगा दो, एक नंबर लगा दो, बिल्कुल सही हो जाएगा, वेरी गुड। एक और एक ग्यारह होते हैं का अर्थ है, क्या अर्थ है? संसार में सब संभव है, भीड़ में बल है, या फिर गणित विधा विद्या पर दोस्तों निपुणता प्राप्त करना, या फिर संगठन में शक्ति है। संगठन बताइए, एक और एक ग्यारह होते हैं इसका सही आपको बताना इसका अर्थ क्या है। देखते हैं कौन कौन सही आंसर बता पा रहा है। 48 का आंसर मनु जी बताइए। और और कौन सही बता रहा है? बीनू सरोज जी, उपेंद्र जी। सीधा आंसर जा रहा है कि सर संगठन में शक्ति है, यानी आपका उत्तर डी नंबर बिल्कुल सही है। संगठन में क्या है? शक्ति है। डी नंबर आपका राइट आंसर हो जाए। एक और एक ग्यारह होते हैं दोस्तों, डी नंबर। इसका अर्थ होता है संगठन में शक्ति है। सौ सयाने का एक मत, इसका अर्थ क्या है? सौ सयाने का एक मत, इसका अर्थ आपको बताना है। उनचास में आपको चयन करना है, वीडियो को लाइक करना है और उत्तर फटाक से कमेंट में लिखना है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? सौ सयाने का एक मत, कुछ भी निश्चय ना कर पाना, ज्यादा चालाक बनना, अच्छे विचारों में भिन्नता होना या बुद्धिमानों के विचार एक से होते हैं। तो सौ सयाने का एक मत, इसका अर्थ क्या है? और लगभग सभी लोगों ने आंसर सही बताया है। नितिका तनवर जी, डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। बुद्धिमानों के विचार कैसे होते हैं? एक से होते हैं। डी आपने लगाया तो बिल्कुल सही आंसर है। कौन वर्णिक छंद है? फटाफट से आंसर बताएं दोस्तों। वर्णिक छंद कौन सा है? दोहा, चौपाई, सवैया या फिर रोला। आपने छंद पढ़े हैं, मात्रिक छंद और वर्णिक छंद, तो आपको यहां पर बताना है कि वर्णिक छंद है तो कौन सा है। प्रश्न क्रमांक 50 में, और 50 का सीधा आंसर जा रहा है कि सर वर्णिक छंद की बात करोगे तो दोहा तो मात्रिक है, चौपाई मात्रिक है, रोला भी मात्रिक है, लेकिन जो सवैया है ये सवैया क्या है? वर्णिक है। यानी कि इसमें वर्णों की जहां पर दोस्तों गिनती होती है वो वर्णिक, जहां पर मात्राओं की होती है वो मात्रिक। ठीक है। रहीमन चुप है बैठिए देख दिनन के फेर, और सब नीके दिन आई हैं बनत न लग है देर, देर या बेर है ना। यहां पर रहीमन चुप है बैठिए देख दिनन के फेर, सब नीके दिन आई हैं और बनत न लगे हैं देर। ये आपको 51 का आंसर, ये क्या है? दोहा है, सोरठा है, रोला है या फिर चौपाई है? बताओ क्या है ये? आपको चयन करना 51 में, 51 का चयन करना है, सभी लोग बताएंगे। और लगभग सभी लोगों का आंसर आया है कि सर ये दोहा है। क्या है? दोहा। एक नंबर आपका बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया।
कल्पना वर्मा जी, अब आपका राइट आंसर है संविधान की आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? कौन सी भाषा शामिल नहीं है आठवीं अनुसूची में? 22 भाषाएं शामिल हैं दोस्तों। अब आपको चयन करना है कि कौन सी भाषा शामिल नहीं है, बोडो, मैथिली, डोंगरी, भोजपुरी। यानी कि एक एक प्रश्न में आपको एक एक दोस्तों वो लगाना है। अगर ये प्रश्न पूछा गया है तो आपको पता होनी चाहिए कि कौन कौन सी 22 भाषाएं शामिल हैं, है ना। ऐसा नहीं कि एक प्रश्न अपन ने कर लिया तो बोले कि सर यही आएगा। ये प्रश्न आपको क्या दे रहा है, सूचना दे रहा है कि क्वेश्चन यहां से बनते हैं। जो 22 भाषाएं अनुसूची में शामिल हैं उनको आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो बोडो है, मैथिली है, डोंगरी है, लेकिन कौन सी नहीं है, भोजपुरी नहीं है। ये भोजपुरी दोस्तों संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल नहीं है, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही होगा। पैसाची से कौन सी भाषा विकसित हुई? पैसाची से कौन सी भाषा विकसित हुई? मराठी, गुजराती, पंजाबी या फिर राजस्थानी? अच्छा क्वेश्चन है, 53 में आपको चयन करना है। लाइक करते रहें जल्दी जल्दी से, है ना। और सेल्फ study क्लासेस ऐप जरूर डाउनलोड कर ले साथियों। पैसाची यानी कि 53 का आंसर आपको चयन करना है। 53 का सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? और लगभग सही लोग सभी लोग बता रहे हैं कि सर पैसाची की आप बात कर रहे हो तो पैसाची से जो विकसित है वो पंजाबी है ना, यानी कि आपको दोस्तों सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा 53 में। बहुत बढ़िया आंसर। अगला क्वेश्चन, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? वेरी गुड, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है बताइए, कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन बड़ा ही अच्छा है। और सियार है क्या, या फिर सहारा, परिषद या सूची पत्र? चौवन का प्रश्न, और चौवन में आपका उत्तर चला गया परिषद, है ना, सी नंबर चला गया। वेरी गुड, सी नंबर आपका राइट आंसर है परिषद, है ना। अब आपको बताना है बहुवचनांत पुल्लिंग शब्द कौन सा है? बहुवचनांत पुल्लिंग शब्द कौन सा है बताइए। बहुवचनांत पुल्लिंग शब्द कौन सा है? आंसू, बात, लड़का या फिर दोस्तों घर। बहुवचनांत पुल्लिंग शब्द कौन सा है? यानी कि बहुवचन में उसका प्रयोग किया जाता है और पुल्लिंग भी है। तो प्रश्न क्रमांक 55 में बताना है, बताइए।
कुरैशी जी 55 में आपका राइट आंसर कहां चला जाएगा? सभी लोगों ने सही बताया कि सर आंसू, आंसू हमेशा बहुवचन में प्रयोग होता है और दोस्तों आंसू क्या है, पुल्लिंग भी है, ठीक है, तो एक नंबर आपका चला जाएगा। उत्थान का विलोम शब्द क्या होगा? 56 का आंसर, उत्थान का विलोम शब्द कैसा क्या होगा? जो भी हमारे साथी दोस्तों सुपर टेट का इसी प्रकार से मॉडल पेपर लगाना चाहते हैं, है ना, तो सभी साथी अपन को याद करना है कि सभी साथी दोस्तों model paper junior super TET 100 number Hindi का मॉडल पेपर लॉन्च किया गया मात्र 350 में, 20 मॉडल पेपर आपके रहेंगे 100-100 नंबर के। उत्थान का विलोम शब्द क्या होगा? 56 सेल्फ study क्लासेस ऐप आपको डाउनलोड करना है और उत्थान का बहुत ही बढ़िया प्रश्न आपसे पूछा गया, बोले सर उत्थान का होगा पतन, क्या हो जाएगा? पतन, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। गुणवाचक विशेषण कौन सा है दोस्तों? 57 में तीन थोड़ा नया या फिर 5 किलोग्राम, तो अच्छा क्वेश्चन है, गुणवाचक विशेषण आपसे पूछा गया है, तो चयन करिए प्रदीप जी, बताएं गुणवाचक विशेषण कौन सा है? और 57 में आपका सीधा सीधा आंसर जा रहा है कि सर गुणवाचक जो विशेषण है वो विशेषण है कौन सा, कौन सा है 57 में? न, नया, ठीक है, सी नंबर सही हो गया, वेरी गुड। गुणवाचक है, कौन सा शब्द विशेषण है? अब विशेषण बताना है कि कौन सा विशेषण है। आपने संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, विशेषण सब पढ़े हैं, कौन सा शब्द विशेषण है? 58 में आपको चयन करना है, राइट आंसर आपको बताना है। बताइए कौन सा शब्द विशेषण है? और सभी लोग बता रहे हैं कि सर विशेषण पूछ रहे हो अगर आप, तो उत्तर लगा दो काय में, निपट में। निपट यानी कि आपका जो सी नंबर है ये दोस्तों क्या है, ये विशेषण है, यानी सी नंबर आपका बिल्कुल सही है, ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आलवार महिला संत का नाम क्या है दोस्तों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 59 का आंसर बताना है। आलवार जो आलवार भक्तों की संख्या कितनी थी? 12 थी। कितनी थी? 12। अब इन दोस्तों 12 जो भक्त थे इनमें एक महिला थी, महिला संत थी, उनका नाम क्या है वो आपसे पूछा गया है, और वो नाम क्या है तो आपने बिल्कुल सही बताया कि सर वो नाम है आंडाल, यानी कि आपका जो डी नंबर है वो बिल्कुल सही है, वेरी गुड। राबिया के बारे में बताइए, राबिया कौन थी दोस्तों? राबिया के बारे में भी बताइए जल्दी से। उसके बाद कबीर का प्राकट्य स्थल क्या है, यानी कि जन्म स्थल क्या है कबीर जी का, जिनका जन्म तेरह में हुआ था। अब कबीर का प्राकट्य स्थल क्या है ये आपको चयन करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और सेल्फ study क्लासेस ऐप को डाउनलोड कर लें। ऊपर लिंक दी है हिंदी साहित्य वाले ऐप की। तो दोस्तों कबीर का प्राकट्य स्थल क्या है, 60 का आंसर सभी लोग बताएंगे, उत्तर क्या हो जाएगा। 60 का आंसर, 60 में आपका सीधा आंसर जा रहा है लहर तारा, यानी आपका जो बी नंबर है, बी नंबर वो बिल्कुल सही है। ठीक है, बी नंबर आपका बिल्कुल सही है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, है ना। रश्मि गिरी जी, राबिया सूफी काव्य धारा से संबंधित थी दोस्तों राबिया, है ना। तो यहां पर आपका बी नंबर बिल्कुल सही है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन है, दादू की रचनाओं का संग्रह हरडेवानी नाम से किसने किया है? दादू की रचनाओं का संग्रह हरडेवानी नाम से किसने किया है? बहुत ही बढ़िया प्रश्न है साथियों, अच्छा क्वेश्चन है। लाइक करते जाएं, शेयर करते जाएं और दोस्तों बने रहें इसी प्रकार से। दादू की रचनाओं का संग्रह आपको बताना है, हरडेवानी नाम से करने वाले जो विद्वान हैं वो विद्वान कौन है? और सीधा आंसर आपको पता है, आपने बताया है उत्तर सी नंबर कि सर संतदास और जगनदास ने हरडेवानी नाम से दादू की वाणियों का संकलन किया था। अब दो क्वेश्चन और यहां से आपको बताना है कि दादू का जन्म कब हुआ था ये बताना है, और साथ ही दोस्तों ये भी बताना है कि अंग बधु नाम से दादू की वाणियों का संकलन किसने किया। ठीक है, दादू का जन्म कब हुआ, अंग बधु नाम से दादू की वाणियों का संकलन किसने किया, ये भी आपको बताना है। जल्दी बताओ। हालाबाद के प्रवर्तक कौन है? 62 में हालाबाद, और हालाबाद के क्वेश्चन कई बार आया है दोस्तों, और मैंने कई बार आपको बताया है हालाबाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं। जयशंकर प्रसाद, हरिवंश राय बच्चन, रामेश्वर शुक्ल अंचल या फिर निराला। यानी कि प्रश्न 62 है, राइट आंसर आपको चयन करना है और सीधा सीधा आंसर आपका जा रहा है कि सर बच्चन करते हैं, बच्चे हल्ला करते ना, बच्चे बच्चे क्या करते हैं, हल्ला करते हैं। तो ये हल्लाबाद, हल्लाबाद बच्चे करते तो बच्चन, बच्चन यानी हरिवंश राय बच्चन, है ना। आपका बी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, हरिवंश राय बच्चन, है ना। मधुशाला, मधुबाला, मधु कलश, इनकी रचनाएं अपन ने पढ़ी हैं, है ना। गलत विलोम शब्द युग्म कौन सा है बताएं। गलत विलोम शब्द युग्म कौन सा है? प्रवेश नवेश, मूक बाचाल, भूत भविष्य, पुरस्कार का तिरस्कार। बताएं गलत कौन सा है विलोम शब्द।
अच्छा क्वेश्चन है, तिरसठ का आंसर आपको बताना है। और दोस्तों बहुत ही बढ़िया मौका है आपके लिए। और लवली जी ने बताया है कि सर दादू की वाणियों का अंगवधु नाम से रज्जब ने किया था, बिल्कुल सही आंसर। और 63 में आपको चयन करना है। और दोस्तों आपका आंसर आपने बताया है कि सर प्रवेश का नवेश ये विलोम गलत है, प्रवेश का नवेश गलत है, यानी कि आपका एक नंबर आपका दोस्तों प्रश्न अनुसार सही हो जाएगा। वेरी गुड, है ना। अगला क्वेश्चन है, द्रोण पर्व किसकी रचना है? द्रोण पर्व किसकी रचना है? देव कवि की, लाल कवि की, कुलपति मिश्र की या फिर पद्माकर की? द्रोण पर्व किसकी रचना है? क्वेश्चन बड़ा अच्छा है के एम आरती जी। और चौसठ का आंसर हमें चयन करना है, 64 का आंसर हमें चयन करना है। और सभी लोगों ने लगभग सही बताया है कि सर द्रोण पर्व हमारे कुल के पति द्रोण पर्व मनाते हैं। कौन मनाते हैं? कुलपति। कुलपति कौन मनाते हैं? कुलपति का मनाते हैं? द्रोण पर्व। द्रोण पर्व मनाते हैं कौन? कुलपति। तो कुलपति मिश्र, यानी कि आपका जो सी नंबर है, सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। ये कुलपति बताना है दोस्तों कि ये जो है ये किस काल के कवि हैं और किस काव्य धारा के कवि हैं, बताइए। नायिका भेद वर्णन की दृष्टि से प्रमुख ग्रंथ सुख सागर तरंग के रचनाकार कौन है? सुख सागर तरंग के रचनाकार आपको बताना है। मतिराम है, देव है, भिखारी दास हैं या फिर भूषण कवि हैं। सुख सागर तरंग के रचनाकार चयन करना है, लाइक करना है, अपने मित्रों तक शेयर जरूर करना है। सुख सागर तरंग के रचनाकार आपको बताना है। बताएं 65 का आपका चयन। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों। आपको पता है रीति काल में एक कवि है द्विजदेव, एक कवि है द्विजदेव और एक कवि है देव, है ना। इनमें कंफ्यूज होते हैं। देव का पूरा नाम देवदत्त था, देवदत्त था, ठीक है। अब देव जो कवि हैं दोस्तों, इनकी नायिका भेद वर्णन संबंधी रचना है कौन सी? सुख सागर तरंग, यानी आपका बी नंबर सही है। ये जो देव कवि हैं, इनका नाम कई बार पूछा गया कि पूरा नाम क्या था, तो देवदत्त है, ठीक है। देव कवि के बारे में दोस्तों पूछा जाता है कि किस काव्य धारा से संबंधित थे, तो रीतिबद्ध थे, है ना। लेकिन द्विजदेव के बारे में एक क्वेश्चन आता है कि द्विजदेव किस काव्य धारा से संबंधित थे, तो ये दोस्तों क्या थे? ये रीति मुक्त थे। क्या थे? रीति मुक्त, ठीक है। तो ये द्विजदेव अलग हैं और देव कवि अलग हैं, इनको याद कर लेना। छायावादी कवियों में सर्वाधिक रहस्य भावना किसमें पाई जाती है?
सबसे बड़ी बात तो दोस्तों कि छायावाद है ना 1918 से लेकर के 1936 का काल माना जाता है, ठीक है। दूसरी बात है कि छायावाद के प्रवर्तक जयशंकर प्रसाद माने जाते हैं, ठीक है। लेकिन आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया कि रहस्य भावना किसमें पाई जाती है, तो प्रश्न क्रमांक 66 का आंसर है। और 66 का आपको पता है कि सर अगर काल की बात करेंगे कि सबसे ज्यादा रहस्य भावना से प्रभावित काल कौन सा है, तो आप छायावाद लगाते। लेकिन उसके अंदर पूछ लिया गया कि छायावाद में भी रहस्यवाद से सबसे ज्यादा प्रभावित कौन है, तो आप महादेवी वर्मा लगा देना। सी नंबर आपका बिल्कुल सही है। सोनेट रचना के लिए प्रसिद्ध है तो कौन है? नागार्जुन, त्रिलोचन, प्रसाद या फिर निराला। सोनेट लेखन के लिए, सोनेट रचना के लिए प्रसिद्ध कौन माने जाते हैं, ये आपका क्वेश्चन है प्रश्न क्रमांक 67 में। और 67 में आपका सही आंसर जो जा रहा है कि सोनेट रचना के लिए जो प्रसिद्ध माने जाते हैं वो माने जाते हैं कौन? वो माने जाते हैं त्रिलोचन। कौन माने जाते हैं? त्रिलोचन। लेकिन बात यहीं तक नहीं रुकी, त्रिलोचन का वास्तविक नाम क्या था, ये क्वेश्चन भी आपको बताना है। त्रिलोचन का वास्तविक नाम क्या था ये भी बताना है। साथ ही दो रचनाएं इनकी बतानी कि दो रचनाएं त्रिलोचन की कौन-कौन सी हैं, है ना, जिसे ना देख सकें, ना सुन सकें, ना छू सकें, उसके लिए एक शब्द अपन को बताना है दोस्तों। उसके लिए क्या होगा? जिसे ना देख सकें, ना सुन सकें, ना छू सकें, उसके लिए क्या कहेंगे? निराकार कहेंगे, उसके लिए निर्गुण कहेंगे, उसके लिए आदर्श कहेंगे या उसके लिए अगोचर कहेंगे। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है दोस्तों, जिसे ना देख सकें, ना सुन सकें, ना छू सकें, ऐसा 68 का आंसर आपको बताना है। 68 में आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका अगोचर। अगोचर यानी आपका जो डी नंबर है, डी नंबर ये बिल्कुल सही है, जिसे ना देख सके ना सुन सके वो क्या है? अगोचर, है ना। शुद्ध शब्द का चयन कीजिए, उद्ग्रीव, उदग्रीव, है ना, उदगीर्व या फिर उदग्रीव। शुद्ध शब्द का चयन करना है, 69 का आपको बताना है। और जल्दी से बताइए, नीचे लिंक दी है जिन भी साथियों को दोस्तों पढ़ना है और इसी प्रकार से आंसर बताते जाना है, है ना। तो शुद्ध शब्द का चयन कर लो एक बार जल्दी से और शेयर कर दो अपने मित्रों तक। लाइक शेयर जरूर करते रहिए साथियों। और बहुत ही बढ़िया प्रश्न है 69 में आपका सीधा आंसर जाएगा कि सर उदग्रीव लगा दो, यानी कि आप जो है आप लगा दो बी नंबर, बी नंबर लगा दो। वेरी गुड आंसर। अगला क्वेश्चन है, रुपया तुम्हें खा गया, रुपया तुम्हें खा गया एकांकी के लेखक कौन है?
रुपया तुम्हें खा गया एकांकी के लेखक कौन है? आपको चयन करना है। बेनीपुरी, राम कुमार वर्मा, भगवती चरण वर्मा या फिर कुबेरनाथ राय, है ना? ये बताना है रुपया तुम्हें खा गया इसके रचनाकार कौन है। और आपको पता है ये सही आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका क्या हो जाएगा? भगवती चरण वर्मा। ठीक है, सी नंबर सही है। रुपया तुम्हें खा गया एकांकी के जो रचनाकार हैं वो हैं दोस्तों भगवती चरण वर्मा, यानी कि आपका सी नंबर बिल्कुल सही है। Kumkum Yadav ji very good answer. मुखबाल रवि समलाल होकर ज्वाल सा बोधित हुआ, है ना, इसमें कौन सा अलंकार है? मुखबाल रवि समलाल होकर ज्वाल सा बोधित हुआ। 71 का आंसर बताना है। सभी प्रकार के प्रश्नों का मिश्रण किया गया है, व्याकरण भी है, है ना दोस्तों, और साथ ही आपका हिंदी साहित्य का इतिहास में एकांकी, गद्य पद्य सब कुछ यहाँ पर मिश्रित किया गया। मुखबाल रवि समलाल होकर ज्वाल सा बोधित हुआ, आपको बताना है। तो यहां पर 71 का आंसर और सही आंसर क्या हो जाएगा 71 में, और 71 में आपका राइट आंसर है कि सर यहां पर उपमा अलंकार है। उपमा यानी ये नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। सम सा सर इस प्रकार के जो शब्द आते हैं तो आप उपमा अलंकार को डायरेक्ट समझ जाते हैं। जिनकी याद हमेशा रहेगी, संस्मरण के लेखक कौन है? जिनकी याद हमेशा रहेगी, ये संस्मरण किसका है? निराला का, अमृत राय का, यशपाल का या फिर वियोगी हरि का? जिनकी याद हमेशा रहेगी संस्मरण के लेखक कौन है? 72 का आंसर, 72 में आपको चयन करना है और आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जिनकी याद हमेशा रहेगी। आपको पता है दोस्तों, जो अमृत पी लेते हैं और अमर हो जाते हैं उनकी याद हमेशा रहेगी। बोले सर अमृत, अमृत जो पी लें तो क्या हो जाएंगे? अमर हो जाएंगे। अब अमर हो जाएंगे तो उनकी याद तो हमेशा रहेगी, है ना। तो जिनकी याद हमेशा रहेगी ये संस्मरण है और इसके लेखक है अमृत राय। कौन है? अमृत राय, यानी बी नंबर आपका अमृत राय जिन्होंने भी बताया है उनका बिल्कुल सही है। अपनी आत्मकथा को स्मृति यात्रा यज्ञ किसने कहा? बताइए 73 का आंसर। अपनी आत्मकथा को स्मृति यात्रा यज्ञ किसने कहा? विष्णु प्रभाकर ने, कमलेश्वर ने, हरिवंश राय बच्चन ने या फिर वियोगी हरि ने? प्रश्न क्रमांक 73 का आंसर, 73 का आपको चयन करना है, लाइक करना है, अपने मित्रों तक शेयर करना है और जिन भी साथियों को मॉडल पेपर लेना है वो मॉडल पेपर जरूर लें दोस्तों, प्रैक्टिस करने के लिए अच्छा रहेगा, आपको पता भी चलेगा, है ना। और यहां पर आपका अपनी आत्मकथा को स्मृति यात्रा यज्ञ किसने कहा, और सीधा आंसर आपका जा रहा है 73 में क्या जा रहा है? हरि वंश राय बच्चन ने। इनकी आत्मकथा कितने भागों में दोस्तों प्रकाशित है, ये आपको बताना है। बताइए जल्दी से, सागर की लहरों पर यात्रा साहित्य के लेखक कौन है? सागर की लहरों पर, बताइए, सागर की लहरों पर यात्रा साहित्य के जो रचनाकार माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? बताएं, मुक्तिबोध, निराला, मोहन राकेश या फिर भगवत शरण उपाध्याय। चयन करना है, लाइक करना है, शेयर करना है। सागर की लहरों पर यात्रा साहित्य के जो रचनाकार हैं वो आपको बताना है 74 में, और आपका उत्तर जाएगा कि सागर की लहरों पर भी क्या हो रही है? बोले सर भागवत हो रही है। बोले भागवत कहाँ हो रही? सागर की लहरों पर हो रही। तो भागवत से क्या हो जाएगा? भगवत शरण उपाध्याय। अब याद हो जाएगा आपका सागर की लहरों पर भागवत हो रही तो भागवत से भगवत शरण उपाध्याय, यानी डी नंबर आपका सही हो जाएगा। पुस्तक जल्लड़ हत्य दे चली गज्जन नृपकाज, है ना, ये पंक्ति बताना है दोस्तों, ये पंक्ति किस ग्रंथ की ली गई है, ये पंक्ति किस ग्रंथ की है आपको बताना है। साथ ही पूरे जितने ग्रंथ आपको दिए इनके रचनाकार भी आपको ही बताना है। बीसल देव रासो के रचनाकार कौन है, पृथ्वीराज रासो के कौन है, हमीर रासो के कौन है और विजयपाल रासो के कौन है, सभी बताएंगे। पुस्तक जल्लड़ हत्य दिए तो सभी को पता है पृथ्वीराज रासो हो जाएंगे, बी नंबर सही हो जाएंगे। लेकिन इन चार में आपको चयन करना है, इनके रचनाकार आपको बताना है। उत्तर बताएंगे सभी लोग। कृष्ण के साथ राधा की महानता किस संप्रदाय की विशेषता है? कृष्ण के साथ राधा की महानता किस संप्रदाय की विशेषता मानी जाती है? श्री संप्रदाय की, सनक संप्रदाय, रुद्र संप्रदाय या फिर दोस्तों ब्रह्म संप्रदाय। तो जल्दी बताओ, यहां पर आपको बताना है कृष्ण के साथ राधा की महानता किस संप्रदाय की देन है, किस संप्रदाय की विशेषता है। प्रश्न क्रमांक 76 में थोड़ा सा कठिन प्रश्न है लेकिन आपसे बनेगा, और आपका उत्तर है कि सर सनक संप्रदाय की किसकी विशेषता है? सनक संप्रदाय, है ना, यानी बी नंबर। इस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है दोस्तों? निम्बार्काचार्य। और ये सनक संप्रदाय आपसे पूछा गया था, बी नंबर राइट आंसर। साहित्यानंद किसकी रचना है? साहित्यानंद ये किसकी रचना है? देव कवि की, वृंद कवि की, ग्वाल कवि की या फिर गोप कवि की? साहित्यानंद के रचनाकार कौन है? और सभी लोगों का बिल्कुल सीधा आंसर जा रहा है 77 में कि सर साहित्यानंद, है ना, नंद की बात आई है तो नंद यानी कि दोस्तों आपका ये ग्वाल कवि हो जाएगा, ग्वाल कवि यानी सी आपका साहित्यानंद रचना है ग्वाल कवि की। वेरी गुड। अंग दर्पण के रचनाकार कौन है दोस्तों? 78 का आंसर अंग दर्पण, रसलीन, तोष कवि, बोधा या फिर मुबारक।
अंग दर्पण के रचनाकार कौन है? चयन करना है आपको, लाइक करना है आपको। 78 का आंसर और आपका उत्तर हो जाएगा रसलीन। रसलीन यानी ये नंबर आपका सही है। अंग दर्पण के रचनाकार रसलीन है, ये नंबर बिल्कुल सही। सुमित्रा नंदन पंत की पहली कविता कौन सी है? सुमित्रा नंदन पंत की पहली कविता कौन सी है बताइए? ग्राम्या, वाणी, लोकायतन या फिर गिरजे का घंटा। 1900 में दोस्तों इनका जन्म हुआ था कोसानी अल्मोड़ा में, है ना, सुमित्रा नंदन पंत जी का। और इन्हें आपको पता है इनकी पल्लव रचना है जिसे छायावाद का मैनिफेस्टो कहा जाता है। सुमित्रा नंदन पंत को प्रकृति का चितेरा कवि कहा जाता है। और पंत की पहली कविता कौन सी है? तो आपको पता है कि सर पहले गिरजे का घंटा, गिरजे का घंटा, डी नंबर आपका सही। आर्थिक विषमता को उद्घाटित करने वाली रचना कौन सी है? आर्थिक विषमता को उद्घाटित करने वाली रचना कौन सी है? भिक्षुक, तोड़ती पत्थर, विधवा या फिर अपरा, यानी कि 80, 80 का आंसर चयन करना है। आर्थिक विषमता को उद्घाटित करने वाली रचना कौन सी है? और सीधा सीधा आंसर जा रहा तोड़ती पत्थर। तोड़ती पत्थर ये रचना किसकी है ये आपको बताना है। तोड़ती पत्थर के रचनाकार कौन है जल्दी से बताइए। नेपथ्य राग किसका नाटक है? नेपथ्य राग के रचनाकार कौन है? नेपथ्य राग किसका नाटक है? 81 में आपसे पूछा गया है। और सभी को पता है राग की बात आई है, राग तो राग से हमें याद आ जाती है कि सर एक रचना है राग गोविंद। राग गोविंद किसकी है दोस्तों? राग गोविंद मीराबाई की रचना है। और राग तो मीरा ने किया, मीरा ने, तो मीरा कांत, नेपथ्य राग के रचनाकार मीरा कांत, एक नंबर आपका सही है। अथ का विलोम क्या है? अथ का विलोम इति, आदि, अंत या फिर प्रारंभ। अथ का विलोम 82 में कई बार पूछा जाता है, अथ का विलोम शब्द कौन सा है? लाइक कर लो सभी साथी, और नीचे लिंक दी है ऐप की, तो ऐप डाउनलोड कर लो, जहां पर आपके लिए 2020 टेस्ट सीरीज करवाई जाती है सप्ताह में 2 दिन बिल्कुल फ्री में, है ना। तो अथ शब्द का विलोम कौन सा हो जाएगा? 82 का आंसर आपको बताना है। और आपने बताया कि सर अथ का होता है इति, अथ का इति, यानी ये नंबर बिल्कुल सही। हत्यारे कहानी के लेखक कौन है? हत्यारे कहानी के लेखक कौन है? राजेंद्र यादव, अमरकांत, मन्नू भंडारी, उदय प्रकाश। हत्यारे किसकी कहानी है? इसका आंसर आपको चयन करना है। क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, लाइक करके शेयर भी करते रहो और पढ़ते रहो, अभ्यास करते रहो, है ना। जल्दी से शेयर कर दो एक बार सभी साथियों को। बताइए हत्यारे कहानी के लेखक कौन है? और सभी लोगों ने बताया कि सर हत्यारे पूछोगे तो हत्यारे यानी कि प्रश्न क्रमांक 83 है। और सभी लोगों ने बताया है कि सर ये जो रचना है किसकी है? हत्यारे।
ये रचना है दोस्तों किसकी? अमरकांत की। यानी कि आपका जो बी नंबर है, अपन ने याद भी किया था कि सर हत्यारे कभी अमर नहीं हो सकते, हत्यारे अमर नहीं हो सकते, यानी बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा यहां पर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, काला जल उपन्यास के लेखक कौन है? काला जल उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं? जल्दी से बताएं, काला जल किसका उपन्यास है, ये आपसे पूछा गया। मृदुला गर्ग का, सानी, मैत्रेयी पुष्पा या फिर प्रभा खेतान। काला जल किसका उपन्यास है? अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, लाइक करते रहें जल्दी जल्दी से। और सीधा आंसर आपका जा रहा है कि सर काला जल, काला जल से हम सानी बनाएंगे, सानी, सानी बनती ना गैयों बैलों के लिए सानी बनती है, भूसा की सानी, और सानी बनाएंगे हम काय से? काला जल से। सानी सानी, एक, एक दोस्तों सॉन्ग भी है सानी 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 है, तो ये सानी काला जल है ना, ये सानी की है। वेरी गुड। एक पति के नोट्स, इसके लेखक कौन है? एक पति के नोट्स आपको बताना है। मधु जी, दिनेश कुमार जी, एक पति के नोट्स और एक पत्नी के नोट्स। एक पत्नी के नोट्स भूल कर भी किसी को नहीं दे देना, नहीं तो क्या हो जाएगा, ममता कालिया बन जाएगी। बोले सर, है ना, एक पति के नोट्स भी भूल करके किसी को नहीं दे देना, बेचारा क्लास में पढ़ पढ़ के नोट्स बना रहा है, नहीं तो भल्ला भल्ला पढ़ेंगे, भल्ला भल्ला भला नहीं होगा, है ना। सी नंबर आपका सही है, महेंद्र भल्ला। कामायनी महाकाव्य के लेखक कौन है? सरल क्वेश्चन पूछ लिया गया आपसे। कामायनी महाकाव्य के लेखक कौन है? हरिऔध, पंत, जयशंकर प्रसाद या फिर निराला। कामायनी किसका महाकाव्य है? प्रश्न क्रमांक 86 का आंसर। और कामायनी को आपको पता है कि सर ये 15 इसमें सर्ग हैं, है ना, 1935 इसका रचना काल है, ठीक है। रचनाकार आपको बताना है तो जयशंकर प्रसाद हैं, यानी कि आपका जो है ये सी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, हिंदी की प्रथम रचना श्रावकाचार के रचनाकार कौन है? बताइए। श्रावकाचार हिंदी की प्रथम रचना है, इसका रचना काल क्या है? तो 933 ईस्वी है, है ना। इसमें श्रावक धर्म के बारे में बताया गया दोस्तों श्रावकाचार में, और श्रावकाचार जो रचना है इसके रचनाकार कौन है? तो आपको याद करना है श्रावक देव, श्रावक देव, तो देव से क्या बनेगा? देवसेन। श्रावक देव ये हिंदी की प्रथम रचना है, और हिंदी के प्रथम कवि कौन है? तो सरहपा, सभी को पता है। विनय पत्रिका की भाषा क्या है? भाषा, विनय पत्रिका की भाषा क्या है, ये आपको चयन करना है। ये जो रचना है दोस्तों ये तुलसीदास जी की रचना है, तुलसीदास, है ना। तुलसीदास चंदन घिसे तिलक देत रघुवीर। विनय पत्रिका की भाषा क्या है? प्रश्न क्रमांक 88 में, और भाषा का आपका सीधा आंसर जा रहा है, क्वेश्चन कई बार आया है, तो उत्तर हो जाएगा ब्रज, यानी ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा।
ये नंबर जिन्होंने लगाया राइट आंसर है ना। राम भक्ति में तत्सुखी शाखा के प्रवर्तक कौन है? राम भक्ति में तत्सुखी शाखा के प्रवर्तक कौन है? राम चरणदास, जीवा राम जी, रघुराज सिंह जी, युगलानंद शरण जी। 89 का आपको चयन करना है, लाइक करना है। और राम भक्ति में तत्सुखी, तत्काल सुखी होना चाहता है कौन? कौन होना चाहता है तत्काल सुखी? अपन ने पढ़ा है trick से कि सर जीव जो है, जीव, जीव जो है, ये जीव तत्काल सुखी, तत्सुखी होना चाहता है जीव, तो जीव से बनेगा जीवा राम, यानी बी नंबर आपका सही हो जाएगा, बी नंबर है ना। टूटते परिवेश ये किसकी रचना है दोस्तों? टूटते परिवेश के रचनाकार कौन है? जल्दी जल्दी से बताइए। और नीचे लिंक दी है तो सभी साथी लिंक से जल्दी से दोस्तों ऐप को डाउनलोड कर लें। और विष्णु जी ने कहा एक बार कि परिवेश टूटते जा रहे हैं, परिवेश क्या हो रहे हैं? टूटते जा रहे हैं। किसने कहा? लोग भक्ति नहीं कर रहे हैं, यहां वहां की भावनाएं है ना। तो टूटते परिवेश विष्णु प्रभाकर, ये नंबर आपका बिल्कुल सही, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। खेचर का पर्याय क्या होगा? खेचर का पर्याय, खेचर का पर्याय बताना है दोस्तों, क्या हो जाएगा खेचर का पर्याय? बताएं जल्दी, खेचर का पर्याय क्या है? और बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, 91 का क्वेश्चन आपको चयन करना है, लाइक करना है, अपने मित्रों तक शेयर करना है। एक बार खेचर का पर्याय बताना है, बताइए। आकाश में, आकाश में दोस्तों चलने वाला पक्षी, ग्रह या फिर इनमें से कोई नहीं। और आपको पता है कि सर खेचर मतलब आकाश में चलने वाला भी, पक्षी भी और ग्रह भी, यानी कि आपका उत्तर हो जाएगा इनमें से सभी, इनमें से सभी, यानी कि 91 का आपका सीधा सीधा आंसर जा रहा है डी नंबर, ठीक है, डी नंबर बिल्कुल सही है। धरती अब भी घूम रही है, धरती अब भी घूम रही है, किसकी कृपा से घूम रही? तुम्हारी कृपा तो नहीं बरस रही। बोले सर धरती अब भी घूम रही है, ये रचना के लेखक कौन है? आपको चयन करना है, विष्णु प्रभाकर, धर्मवीर भारती, धर्मवीर भारती या फिर मुक्ति बोध। धरती अब भी घूम रही है, किसकी कृपा से घूम रही? ऐसा तो नहीं कि आप लोग मंत्र अंत्र पढ़ दिए तो इससे घूम रही, किसी की कृपा है? बोले सर हाँ, विष्णु की कृपा से धरती अब भी घूम रही है। ये रचना विष्णु प्रभाकर की एक नंबर हो जाएगा। यामा किसकी रचना? यामा आपको पता है दोस्तों चार रचनाओं के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। वो रचनाएं कौन कौन सी हैं? सबसे पहले मिला था चिदम्बरा के लिए, ठीक है। उसके बाद मिला था दोस्तों चिदम्बरा के बाद किसको मिला था? उर्वशी के लिए, उर्वशी के लिए, ठीक है। उसके बाद मिला था कितनी नाव में कितनी बार के लिए, ठीक है। उसके बाद मिला था यामा के लिए, यामा के लिए मिला था 1982 में, ठीक है। और यामा किसकी रचना है? तो यामा रचना है दोस्तों महादेवी वर्मा, यानी आपका जो बी नंबर है, बी नंबर ये महादेवी वर्मा बिल्कुल सही हो जाएगा। और इनका जन्म हुआ था 1907 में। बोले महादेवी हैं साथ तो डर नहीं है फिर कछु का, है ना। नई कविता का आत्मसंघर्ष आलोचना कृति के लेखक कौन है? नई कविता का आत्मसंघर्ष ये आलोचनात्मक कृति आपको बताना है। गजानन माधव मुक्तिबोध, शिवदान सिंह चौहान, शिव कुमार मिश्र या फिर ईला चंद्र जोशी। नई कविता का आत्मसंघर्ष इसके रचनाकार कौन है? 94 का आंसर आपको चयन करना है और 94 में आपका सीधा सीधा जा, आंसर जा रहा है कि सर ये जो रचना है नई कविता का आत्मसंघर्ष, बताएं। प्रमोद सैनी जी राइट आंसर कहाँ जा रहा है? बोले सर मुक्ति बोध की तरफ जा रहा है। ये नंबर मुक्ति बोध बिल्कुल सही हो जाएगा। गजानन माधव मुक्ति बोध, इनका जन्म बता दो जरा कब हुआ था, मैंने कई बार आपको रटवाया है, इनका जन्म बता दो जरा, है ना। रोमांटिज्म शब्द के लिए हिंदी में स्वच्छंदतावाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया है? रोमांटिज्म शब्द के लिए हिंदी में स्वच्छंदतावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया है? ये आपका क्वेश्चन है। 95 का उत्तर आपको बताना है, किसने किया है बताइए। भारतेंदु जी ने, हरिऔध जी ने, रामचंद्र शुक्ल ने या फिर डॉक्टर नगर। आपको पता है दोस्तों कि स्वच्छंदतावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग मुकुटधर पांडे ने किया था। स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक हिंदी में श्रीधर पाठक माने जाते हैं, है ना। लेकिन दोस्तों रोमांटिज्म शब्द के लिए हिंदी में सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तब आपने बताया कि सर रामचंद्र शुक्ल जी ने किया था, तब हमने माना और सी नंबर टिक लगाया तो सही हो गया। बूंद बाबड़ी, बूंद बाबड़ी आत्मकथा की लेखिका कौन है? ऐसे ही दोस्तों आप अगर लगाना चाहते हैं मॉडल पेपर, ऐसे ही पूरे आपके लिए मिक्स प्रश्न रहेंगे पूरे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। उसमें दोस्तों आपकी हिंदी व्याकरण भी रहेगी, साहित्य की सारी विधाओं से प्रश्न रहेंगे। बूंद बाबड़ी आत्मकथा 20 आपके लिए मॉडल पेपर रहेंगे, है ना। और ये 20 मॉडल पेपर दोस्तों आपके एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी रहेंगे, प्रैक्टिस आप कर पाओगे, आपको अंदाजा भी हो जाएगा कि 100 नंबर से हमारे हिंदी में कितने नंबर आ रहे हैं। तो जो भी हमारे जूनियर सुपर टेट वाले हैं 350 में ये दोस्तों आपके लिए प्रैक्टिस सेट लॉन्च की गई है, है ना, मॉडल पेपर लॉन्च किए गए। और बोले सर बूंद बूंद बावड़ी है, काय के लिए? सच के लिए तो बूंद बूंद बावड़ी है, तो पद्मा सचदेवा बूंद बावड़ी, ये नंबर आपका पद्मा सचदेवा का सही हो जाएगा। सृजन के सेतु संस्मरण के लेखक कौन है? सृजन के सेतु संस्मरण के लेखक कौन है? विष्णु प्रभाकर, निर्मल वर्मा, वृंदावन लाल वर्मा या फिर प्रकाश चंद गुप्त, यानी कि 97 का आंसर क्या हो जाएगा? सृजन के सेतु संस्मरण के लेखक कौन है? सृजन के सेतु संस्मरण के लेखक कौन है? बहुत ही बढ़िया अच्छा प्रश्न है, है ना। सृजन किसने किया इस सृष्टि का? बोले सर विष्णु जी ने, है ना। तो यहाँ पर आपका सृजन के सेतु विष्णु प्रभाकर, विष्णु प्रभाकर, है ना, ये नंबर आपका। सृजन की बात आई है तो कोई भगवान का नाम ही आएगा, तो विष्णु प्रभाकर ये नंबर आपका सही हो जाता है, है ना। रणय कुमार चरियू, रणय कुमार चरियू के रचनाकार कौन है? 98 का क्वेश्चन, रोड़ा कवि, जो इंदु, पुष्पदंत या फिर सुमति गढ़ी। रणय कुमार चरियू के रचनाकार कौन है बताइए दारसू जी। प्रश्न क्रमांक 98 में बहुत ही अच्छा प्रश्न है, लाइक करते रहें सभी साथी, शेयर करते रहें और सीधा सीधा आंसर जा रहा है कि सर रणय कुमार चरियू के जो रचनाकार हैं वो रचनाकार हैं पुष्पदंत, यानी कि आपका जो सी नंबर है पुष्पदंत वो बिल्कुल सही है। रणय कुमार चरियू पुष्पदंत रचनाकार। कवि शेखर और अभिनव जयदेव के नाम से कौन जाने जाते हैं? 99 कवि शेखर और अभिनव जयदेव के नाम से कौन जाने जाते हैं? अच्छा क्वेश्चन है, बढ़िया प्रश्न है और दोस्तों 99 में आपको उत्तर बताना है कौन जाने जाते कवि शेखर और अभिनव जयदेव के नाम से 99 में, और 99 में आपका सीधा आंसर जाएगा कि सर कवि शेखर और अभिनव जयदेव के नाम से जाने जाते हैं कौन? विद्यापति। विद्यापति यानी कि आपका जो एक नंबर है बिल्कुल सही है। विद्यापति की आपको पता है कुल मिला के 16 ग्रंथ हैं इनके, है ना। इनके दोस्तों 13 संस्कृत में है, 2 अवहट्ट में है, एक मैथिली में है। मैथिली में पदावली है, अवहट्ट में 2 कीर्तिलता और कीर्ति पताका है, बाकी दोस्तों 13 इनके संस्कृत में है। विद्यापति को मैथिल कोकिल भी कहा जाता है। अभिनव कवि शेखर अभिनव जयदेव के नाम से भी जाना जाता है। एक नंबर आपका सही है। भक्त नामावली के लेखक कौन माने जाते हैं? प्रश्न क्रमांक 100 का आंसर आपको बताना है। नाभादास, गोकुलनाथ, कालिदास या फिर ध्रुवदास। भक्त नामावली के दोस्तों लेखक कौन है? क्वेश्चन बड़ा अच्छा है, आपको उत्तर बताना है। लाइक करते हुए शेयर करिए अपने मित्रों तक। और दोस्तों अपन ने पढ़ी है भक्तमाल, भक्तमाल नाभादास की रचना है। उत्तर भक्तमाल, उत्तर भक्तमाल भारतेंदु जी की रचना है। लेकिन भक्त नामावली आपसे पूछा गया तो भक्त नामावली के रचनाकार कौन है? ये क्वेश्चन है आपके लिए। एक बार लाइक करके शेयर जरूर करें अपने मित्रों तक। और दोस्तों ये आपके 100 नंबर कंप्लीट होते यहां पर आपका भक्त नामावली के लेखक बताना है और उत्तर हो जाता है ध्रुवदास, यानी डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। बहुत बढ़िया, सभी साथियों के लिए धन्यवाद। सभी साथी हिंदी साहित्य का ये दोस्तों ऐप डाउनलोड कर लें, है ना।
आपके लिए नीचे लिंक दी है तो आप कर सकते हैं। सेल्फ study क्लासेस आप सर्च कर लेना दोस्तों प्ले स्टोर में, आपका फायदा ही होगा, है ना। और यहाँ पर हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स चल रहा है मात्र बारह सौ में। हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स आप आगे किसी भी एग्जाम की तैयारी करेंगे उसके लिए आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, है ना। हिंदी साहित्य एडिट जूनियर सुपर टेट के लिए बीस मॉडल पेपर लॉन्च किए गए सौ सौ नंबर के, है ना। इसी प्रकार से और ये मॉडल पेपर मात्र तीन सौ पचास में आपके लिए रखे गए। उसके पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि सेल्फ study क्लासेस और हिंदी साहित्य वाले ऐप पर ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट सीरीज बिल्कुल फ्री चलती है रविवार और गुरुवार को, ठीक है। तो इनमें आप भाग ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं, अपना अध्ययन कर सकते हैं निरंतर, ठीक है। बहुत बढ़िया। के एम ज्योति जी, आयुष कुमार जी, है ना, रश्मि जी, लालदास जी, छाया जी, रोशनी जी, सरोज जी, आस्था जी, राधिका राजकुमार, निधि जी, पूजा जी, गायत्री जी, संगीता मंजूबाला, बीनू रोली जी, श्वेता जी, प्रीति पाल जी, ठीक है, ममता जी, पूजा रान, जिनको भी एडमिशन लेना है वो दोस्तों ऐप जरूर डाउनलोड कर लें, अध्ययन करते रहें और दोस्तों आगे बढ़ते रहें। ज्ञानेश जी, संजय पाठक जी, प्रमोद जी, राधिका जी, है ना, रितिका जी, मिथिलेश study क्लासेस है, संगीता जी, शिवराज जी।